Hello everyone, welcome to Jeevan Darshan classes. अब हम लोग परम्यूटेशन के कुछ न्यूमेरिकल्स बनाएंगे। पहला क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि हमारे पास एक वर्ड दिया है, उसका नाम है इलाहाबाद। हमें इलाहाबाद का अरेंजमेंट करना है, मतलब कितने डिफरेंट टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट होंगे इसके, तो वो हमें लिखना है, मतलब टोटल नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स। तो आप ये बताइए कि इलाहाबाद में कितने टोटल वर्ड्स हैं? One two three four five six seven eight nine, means total words जो है नाइन है। और इसमें अगर आप ए के बारे में देखें तो एक दो तीन चार, चार ए है, दो एल है, और कुछ है नहीं, बिल्कुल नहीं। तो चार ए दो एल है। तो हमें टोटल अरेंजमेंट्स बताना है। तो क्या इससे पहले मैंने इसका वीडियो बना चुका हूँ जिसमें आपको फार्मूला बताया, तो हम डायरेक्ट फार्मूला ही लिख देते हैं। टोटल एन है तो नाइन फैक्टोरियल, और जो रिपीट हो रहे हैं उनको नीचे लिखना, four factorial by two factorial. अब इसको आगे आप सॉल्व कीजिए तो आपका जो भी आंसर आएगा उसको आप लिख सकते हैं। इसी क्वेश्चन के साथ एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, इसी का सेकंड पार्ट। बोला जा रहा है क्या क्या हो अगर हम सारे ववल्स को इवन नंबर पोजीशन पे फिक्स कर दें। तो इसका मतलब ये टू नंबर होगा, ये फोर नंबर होगा, ये सिक्स नंबर होगा और ये एट नंबर होगा। ये टू फोर सिक्स एट में सिर्फ ववल्स आने चाहिए, कॉन्सोनेंट्स नहीं, सिर्फ ववल्स। तो इसका मतलब, और यहाँ ववल्स कितने हैं, वो चार हैं। इसका उनका अरेंजमेंट करेंगे तो क्या होगा, फोर फैक्टोरियल, क्योंकि चारों ए है मेरे पास, तो डिवाइडेड बाय फोर फैक्टोरियल। अब यहाँ पे एक बात याद रखें, अगर मैंने चार ववल को फिक्स कर दिया तो बाकी बचे नंबर्स कितने होंगे, ये भी तो सोचना होगा। तो नौ में से चार घटा देंगे तो उतना है, नाइन में से फोर घटा देंगे तो हो जाएगा फाइव। तो हम लिखेंगे फाइव फैक्टोरियल। अब याद रखें मैं डिवाइडेड बाई इसीलिए लिख रहा हूँ क्योंकि उन पांच नंबर में से दो एल तो है जो बाहर रहेगा, तो रिपीट हो रहा है, तो यहाँ लिख दीजिए फोर फैक्टोरियल फोर फैक्टोरियल कटा, फाइव फैक्टोरियल का वन ट्वेंटी बाई टू जो होता है सिक्सटी। इससे आपका आंसर निकल गया। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट सम बनाते हैं। अब यहाँ पे हम लोग एक क्वेश्चन दिया हुआ है जिसका बताया गया है कि how many different words can be formed with the letter of the word university, ठीक है, so that all the vowels occur together. सारे ववल्स एक साथ होने चाहिए और हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ मतलब वर्ड्स बनाने हैं, मतलब टोटल कितने नंबर ऑफ वर्ड्स बनेंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टोटल टेन है, तो बहुत बढ़िया। आई कितना है, एक दो, दो आई है। एन कितना है, यहाँ पे एन उतना नहीं है। यू क्या रिपीट कर रहा है, बिल्कुल नहीं। हमें बोला क्या किया है कि सारे ववल्स को हमें अकर टुगेदर बताना है। तो मेरे पास ववल जो है यू है, आई है, ई है, फिर आई है और कोई है नहीं, मतलब एक दो तीन चार। तो अगर मैं इस चारों को एक क्लब कर दूं तो इन दस में से चार अलग हो गए, तो बाकी कितने बचेंगे? टोटल लोग छः बचेंगे। अब याद कीजिए कि स्पेसिंग वाले फॉर्मूले में भी हमने क्लबिंग के बारे में सिखाया था, इसको एक प्लेस मान लिया, बाकी छः प्लेसेस ऐसे बच बनेंगे, छः प्लेसेस, और ये छः प्लेसेस प्लस ये एक प्लेसेस हो जाए, ये पूरा एक एक प्लेस हो गया, छः प्लस एक सेवन, तो इसमें सेवन फैक्टोरियल। अब यहाँ पे याद रखिए बाहर में कोई रिपीटेड टर्म्स है नहीं, सिर्फ आई था और जो रिपीटेड था वो भी अंदर में इसके साथ। तो इसका अगर हम सबसे पहले ये बना दें, अरेंजमेंट करें, तो वो कितना होगा, एक दो तीन चार, चार factorial divided by two factorial, क्योंकि यहाँ पे कोई रिपीटेड टर्म्स नहीं था इसलिए नीचे कुछ होगा नहीं, तो नीचे वन ही रहे। क्या होगा, ये सेवन का फैक्टोरियल ऊपर में हो जाएगा फोर का factorial twenty four, twelve, twelve into seven का फैक्टोरियल कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सेवन का फैक्टोरियल होता क्या है दोस्तों, it's nothing but six का फैक्टोरियल होता है, फाइव का फैक्टोरियल वन ट्वेंटी, सिक्स का फैक्टोरियल वन सेवन ट्वेंटी और सेवन ट्वेंटी इंटू सेवन, तो इंटू करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है, in how many ways can the letter of the word assassination, A double S E S S I nation, assassination be arrange so that all S occur together. सारा एस एक साथ होना चाहिए। यहाँ पे टोटल वर्ड्स कितने हैं पहले ये काउंट कर लीजिए, चार, चार आठ, आठ तीन ग्यारह, दो तेरह, टोटल वर्ड is thirteen. फिर से काउंट कर लेते हैं, चार, चार आठ, आठ चार बारह एक तेरह, ठीक है। अब यहाँ पे ए कितने बार करें, एक दो तीन, एस कितना बार है, चार बार है, आई कितना बार है, दो बार है, एन कितना बार है, दो बार है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि सारा एस को हमें एक साथ करना है, ये क्वेश्चन में दिया गया है, तो कितने अरेंजमेंट्स बनेंगे। <clears throat> अगर सारे एस एक साथ हो जाएंगे तो ये सोचिए दोस्तों, तो ये क्लबिंग हो जाएगा। उसके बाद अगर सारा चार एस एक साथ हो गया तो बचेगा कितना, नौ, जो कि यहाँ पे आएंगे, टोटल नाइन यहाँ आ जाएंगे, यहाँ नाइन वर्ड्स और ये एक पूरा प्लेस हो गया, तो क्या हो जाएगा टेन, टेन फैक्टोरियल। अब इस नाइन प्लेसेस में कितने लोग रिपीटेड थे, ये रिपीटेड था थ्री फैक्टोरियल, और कौन रिपीटेड था, आई रिपीटेड था टू फैक्टोरियल, एन रिपीटेड था टू फैक्टोरियल, हो गया। अब इंटू इसका एस का अरेंजमेंट कितना होगा, four factorial by four factorial, ये तो वन हो जाएगा। और इसका, इसका क्या, अगर आपको पूरा वैल्यू निकाल के उसका यहाँ पे आंसर लिखना होगा, ये आप लोग कैलकुलेट कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
यहाँ पे दिया हुआ है how many numbers of the how many numbers can be formed out of all the digits one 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 two two three कितने नंबर्स हम बना सकते हैं टोटल। तो how many of these are, और दूसरे पार्ट में ये दिया गया है कितने लोग थ्री लाख से ज़्यादा है। तीन दो पाँच एक छः, हाँ, छः डिजिट का, एक छः डिजिट का नंबर बनेगा और कितने तरह के अरेंजमेंट्स बन सकते हैं। तो ये इजी होगा आपके लिए करना। तीन दो पाँच, यहाँ वन कितना बार रिपीट हुआ है, तीन बार, दो कितना बार रिपीट हुआ है, दो बार, तो तीन दो पाँच एक छः, तो टोटल कितने हैं, छः फैक्टोरियल, और एक तीन बार रिपीट हुआ है तो तीन फैक्टोरियल, और दो रिपीट हुआ है तो दो फैक्टोरियल। ठीक है, ये हो गया आपका पहला पार्ट। इसको सॉल्व कीजिए। सॉल्व करना आसानी है। सिक्स का factorial is nothing but seven twenty, या तो आप इसको डायरेक्ट कैसे लिख दीजिए, six into five into four into three factorial by three factorial into two, six five ज़ा थर्टी टू ज़ा सिक्सटी। अब यहाँ देखिए कितने नंबर्स होंगे जो तीन लाख से ज़्यादा होंगे, वो कैसे किया जाए। तो यहाँ पे छः स्पेसेस बना दीजिए, चार हो गए, पाँच छः। अब यहाँ पे मैंने तीन को फिक्स कर दिया है, फिक्स कर दिया मतलब तीन को लिया नहीं है, वो एक ही वे है लिखने का, थ्री is fixed. बाकी जो पांच लोग हैं उनके साथ हमें पॉसिबल केसेस बनाने होंगे, तो वो कौन-कौन हो सकते हैं, उसमें वन भी आएगा, टू भी आएगा। तो फाइव फैक्टोरियल बाई वन को कितना बार आया, three factorial by two factorial. अब इसको सॉल्व कीजिए, it's one twenty six two, ये है आंसर आपका ten. I hope you like the video, please do like and subscribe. Thank you.